नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में ओपो A33 2020 वर्सिस इन्फिनिक्स होट 11S का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो ओपो A33 2020 में 6.45 इंच जबकी होट 11S में 6.65 इंच की लेंध मिलती है Width की बात करें तो, Oppo A33 2020 में 2.96 इंच जबकी Hot 11S में 3.03 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो, Oppo A33 2020 में 0.33 इंच जबकी Hot 11S में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी Oppo A33 2020 से ज़्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, Oppo A33 2020 में 186 ग्राम्स जबकी Hot 11S में 205 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकी Oppo A33 2020 से ज़्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इस LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Oppo A33 2020 में 20 रेशियो 9 जबकी Hot 11S में 20.5 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Oppo A33 2020 में 6.5 इंचर जबकी Hot 11S में 6.78 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेशियो अपो A33 2020 में 720 रेशियो इंचर रेशियो 10 रेशियो इंचर मिलता है पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो ओपो ए 33 2020 में तीन कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा डेप्थ कैमरा और आखिर में माक्रो कैमरा देखने को मिलता है और होट 11S की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera wide angle और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो camera की तो Oppo A33 2020 में 9 different type के features मिल जाते है और hot 11s की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनों phone में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Oppo A33 2020 में Adreno 610 जबकी hot 11s में Mali G52 MC2 मिलता है चिपसेट की बात करें तो Oppo A33 2020 में Qualcomm Snapdragon 460 और hot 11s में MediaTek Helio G88 मिलता है बात करें RAM की तो Oppo A33 2020 में 3GB जबकी hot 11s में 4GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Oppo A33 2020 में 32GB जबकी hot 11s में 64GB storage मिलती है expandable memory दोनों phone में up to 256GB है ओपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Oppo A33 2020 में Android V10 Q जबकी hot 11s में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों phone में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Oppo A33 2020 में 2 colors जबकी hot 11s में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बात करें price की तो Oppo A33 2023 GB RAM 32 GB storage के साथ 9,990 रूपीज में मिल जाता है और बात करें hot 11s की तो वो 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 10,499 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं prams and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Oppo A33 2020 में 4 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकी बात करें infinix hot 11s की तो उसमें 3 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है main camera में hot 11s आगे है front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम same price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 9 Prime है दूसरा Vivo Y20 है तीसरा Tecno Power है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y30 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना